Xiaomi HyperX 2.0 का जो बीटा प्रोग्राम है वो second batch के devices के लिए स्टार्ट हो गया है even यहाँ पर कुछ ऐसे भी device है HyperX 2.0 के जिनको और भी यहाँ पर कुछ ऐसे device है जिनको अपडेट्स मिलना है स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पर HyperX 2.0 जो बीटा 2 का प्रोग्राम है उसमें कौन-कौन से device यहाँ पर एड़ हो जाते हैं क्योंकि Xiaomi ने कुछ और भी devices को अड़ कर लिया है जिनको काफी जल अपडेट में लेगा यहाँ पर इंडिया के भी काफी सारे और ग्लोबल के काफी सारे ऐसे मॉडल सो वर्जिंस हैं जिनके लिए HyperX 2.0 काफी जल शामे रिलीस करने वाला है यह वीडियो लास तक का देखते रहे है चैनल पर पहली बार है तो इसको सिस्क्राइब करने और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर दिन तो चले करते हैं एक्स्ट्रीम एडिशन डिवास में लिया था यह वी यह पर मिल रहा है लेकिन आप यह आपर कुछ और भी डिवास देखने को मिल रहे है जिसमें यह यह पर शामी पैट 7 है पैट 7 प्रो यह यह लिए यह पर सेलक्टेड है लेकिन यहाँ जो 2nd batch के device है उसमें आप देखोगे यहाँ से Redmi Note 14 Pro Plus Redmi Note 14 Pro, Redmi Note 14 जो 5G model है वो आपको यहाँ पर मिल रहा है Then यहाँ पर Redmi Note 13 आ रहा है Xiaomi Mix Flip है और Redmi जो Turbo 3 device है वो भी आपको मिल रहा है Xiaomi 14 Ultra, Xiaomi CB4 Pro Dan Eber Poco Pad series के भी कुछ मॉडल से यहाँ पर देखने को मिल जाते है और यहाँ पर आप देखोगे Xiaomi Hyperis Devices Receive 2.0 का जो अपडेट है Global Update by Quarter 1 25 क्योंकि यह 25 के अंदर ही इंडिया वगेरा में देखने को मिलेंगे तो उसकी जो device है वो यहाँ पर देखने को मिल गाए कौन कौन से device है दो को firstly जो 24 के अंदर यहाँ पर last quarter में आ जागा Xiaomi 14 series है जिसमें Xiaomi 14, 14 Pro, 14 Ultra मिल जाता है Xiaomi 13T, 13T Pro अगेरा आपको यह मिल जाएंगे जो के quarter 4 last में आपको देखने को मिल जाते है उसके साथ यहाँ पर आप देखोगे जो device और है जो दूसरे add के Xiaomi 14 Ultra है जो के 25 के लिए quarter जो first में यहाँ पर updates मिलेंगे उसमें आपको Xiaomi 14 Ultra मिल जाता है Redmi Note 13, Redmi Note 13 जो NFC model है 4G वो models है Xiaomi 13T आपको मिल जाता है Redmi Note 13 series में Redmi Note 13 है 13 Pro है 13 Pro प्लस 5G यह सारे models और 4G series में सब मिल जाते हैं यहाँ पर और उसके साथ ही आप बेख सकते Poco X6 Pro 5G model है वो भी selected है Xiaomi 13, 13 Pro, 13 Ultra Xiaomi 14T series में Xiaomi 14T, 14T Pro है Ultra यह सारे models यहाँ आपर आजाते हैं और Poco series में Poco F series के सारे device है F6 Pro वगेरा मिल जाता है Redmi 13 में Redmi 13C है 13 है 13 5G model यह सारे selected है और Redmi 12 series में Redmi 12 है 12 4G, 5G यह सारे models यहाँ पर selected है जो कि आपको 1st quarter के अंदर ही 25 में मिलें और यह पर features वगेरा भी इसके देखने को मिल जाते हैं तो यह updates बहुत ज़दा better है जो कि काफी जल्द यहाँ पर release किये जाएंगे इनकी जो official announcement है, confirmation है वो Xiaomi ने official यहाँ पर कर दी है और यही जो same updates है वो मिलेंगों और यहाँ पर आप देखो को battery resources में optimizations है camera के अंदर है कि काफी सारे tools आचुके हैं जो कि मैंने आपको वीडियो में आगे बता भी चुका हूं जो कि आपको अलड़ी देखने को मिल चुके हैं और यहाँ पर improved control center है यह भी features वगरा आपको देखने को यहाँ पर अलड़ी मिल चुके है तो जो Hyperis 2.0 का जो official update है वो यहाँ पर इन devices के लिए आना start हो चुका है और इसके साथ यहाँ पर आप और भी device देख सकते है what's new in Hyperis तो यहाँ पर performance है, graphics है, security है और bandwidth technology है और यहाँ पर architecture वगरा है और यहाँ पर graphic technology set मतलब बहुत सारे features जो हैं वो यहाँ पर Xiaomi उफिशल confirm किया AI dynamic wallpaper है, dynamic lock screen है वो मिल जाता है और यहाँ पर memory जो ads के feature है, smart search feature है तो यह सारे features Xiaomi ने official ने आपर confirm किया है जो कि 2.0 के अंदर इंडिया में या फिर global में या फिर सारी ही countries के अंदर आपको देखने को मिलेंगे तो इसकी जो भी information यहाँ पर आईगी वो आपको हमेशा चैनल पर सबसे पहले देखने को मिलेगी इसलिए अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो अभी कभी कर लीजे जो भी information है वो आपको continue मिलती रहेगी और अबर आपका कोई comment या फिर query है तो directly आप उससे comment box में पूछ सकते हो वीडियो अच्छा लगा तो like करें अपनी families को share करें चैनल पर पहली वारन तो जरू subscribe कर ले मिलता होने शुडू में thank you watching and see you in the next one